हेलो एवरीवन, मैं राजेंद्र सभी का स्वागत करता हूं Kalam civil service से यूट्यूब चैनल में। मित्रों, अपन बात कर रहे हैं कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करने जा रहे हैं। यदि आप राजस्थान के विभिन्न एग्जामों की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। यदि कोई भी साथी हमारे साथ पहली बार चैनल में जुड़ा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों चलते हैं क्वेश्चनों की तरफ। देखिएगा पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर, अपने दोस्तों को जोड़ लीजिएगा मित्रों साथ में। ये क्लास जल्दी से जल्दी शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों तक। देखिएगा पहला क्वेश्चन है मित्रों, राजस्थान में डेयरी विकास कार्यक्रम के अंतर्गत दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक कितनी दुग्ध सहकारी समितियां कार्यरत है, आपको ये बताना है। तो बताइएगा दोस्तों, जल्दी से कमेंट करना प्रारंभ कर दीजिएगा, क्या इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है। हाँ जी बताइएगा मित्रों, जल्दी से अपने दोस्तों तक ये क्लास शेयर कर दो मित्रों जल्दी जल्दी, और अपने साथियों को जोड़ लो, अपने जो व्हाट्सएप ग्रुप बने हुए हैं उनमें शेयर करो। हाँ जी, और जो भी साथी हमारे साथ पहली बार चैनल जुड़ा है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हमारी रोज़ाना सुबह करंट जी की क्लास आती है दोस्तों, वो भी आप अटेंड करें। देखेगा दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होने वाला है वो है सोलह हज़ार पाँच सौ इकतीस। दोस्तों कितना हो जाएगा, सोलह हज़ार पाँच सौ इकतीस। ठीक है, सी नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक सौ बारह नंबर क्वेश्चन है मित्रों, राजस्थान के किस जिले में हाल ही में पीएम वाणी योजना का शुभारंभ किया दोस्तों? पीएम वाणी योजना का पूछा गया शुभारंभ कहाँ किया गया है, तो बताइएगा जोधपुर, उदयपुर, जयपुर या प्रतापगढ़। क्या राइट आंसर होगा मित्रों बताइएगा थोड़ा सा। पीएम वाणी योजना बता देता हूँ, ये प्रारंभ कब होती है? ये होती है नौ दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को प्रारंभ होती है दोस्तों। भारत के अंदर कब होती है? नौ दिसंबर उन्नीस दो हज़ार इक्कीस को ये प्रारंभ होती है पीएम वाणी योजना। इस योजना का दोस्तों शुरुआत करने के लक्ष्य क्या है सरकार का, वो है इंटरनेट की आवश्यकता को ध्यान रखते दोस्तों कि इसलिए शुरू करी इस योजना को, इंटरनेट आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए दोस्तों इस योजना की शुरुआत करी गई थी। आपसे पूछा गया इस क्वेश्चन में पीएम वाणी योजना का शुभारंभ हुआ है राजस्थान में, तो आपका राइट आंसर हो रहा है मित्रों सही डी नंबर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डी नंबर आपका राइट हो जाएगा मित्रों। इसका शुभारंभ लाल बहादुर शास्त्री दोस्तों, लाल बहादुर शास्त्री एक महाविद्यालय है, लाल बहादुर शास्त्री महाविद्यालय दोस्तों। इसके अंदर कलेक्टर प्रकाश चंद्र शर्मा ने, प्रकाश चंद्र शर्मा की अध्यक्षता में इसको प्रारंभ करा दोस्तों। तो इसका राइट आंसर होगा डी नंबर। आगे बढ़ रहे हैं, एक सौ तेरह नंबर क्वेश्चन है मित्रों, राजस्थान सरकार द्वारा नई युवा नीति बनाए जाने की जानकारी दी गई है, इस नीति में किन क्षेत्रों पर ध्यान दिया गया दोस्तों? युवा नीति बनाए जाने की जानकारी दी है दोस्तों, बताइएगा इन नीति में किन क्षेत्रों पर ध्यान दिया जाएगा? कौशल, खेल या कला संस्कृति या उपरोक्त सभी।
हाँ जी, क्या राइट आंसर होने वाला है? डी डी दोस्तों आपका राइट आंसर होगा डी नंबर, ठीक है, उपरोक्त सभी। जो नई जो नीति दोस्तों लागू हुई है सरकार के द्वारा युवा नीति, उसकी बात करें उसमें कौशल है और खेल है, कला संस्कृति पर भी दोस्तों ध्यान दिया जाएगा। आगे बढ़ रहे हैं, एक सौ चौदह नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, निर्झरना एवं बांदीकुई उप तहसील किस जिले में है? बताइएगा, निर्झरना एवं बांदीकुई उप तहसील किस जिले में है दोस्तों, बताइएगा जल्दी से थोड़ा सा। हाँ जी, उप तहसील है दोस्तों। अब ये क्वेश्चन क्यों पूछा जा रहा है? क्योंकि ये तहसील में कन्वर्ट हुई है दोस्तों। किस लिए भी पूछा जा रहा है? ये तहसील में क्या हुई, क्रमोन्नत हो चुकी है, ठीक है। अब बताइए निर्झरना बांदीकुई किस तहसील में है, किस जिले में दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा दौसा, बिल्कुल सही है, सी नंबर आपका राइट आंसर होगा दोस्तों। एक सौ पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिएगा मित्रों, राजस्थान में पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्र के अंतर्गत चार पेट्रोलिफेरस बेसिन का लगभग पंद्रह हजार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र कितने जिलों में विस्तृत है? आपको बताना दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होने वाला है। थोड़े सा कमेंट दोस्तों फास्ट कर दीजिएगा, बताओ फटाफट क्या राइट आंसर होगा इसका। चार पेट्रोलिफेरम बेसिन है दोस्तों, आपको पता ही है पंद्रह हज़ार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैले हुए हैं। तो ये कितने ज़िले में है? एक तो आपको पता है पहला कौन सा है, बाड़मेर सांचौर बेसिन हो जाता है आपका, पहला कौन सा हो जाएगा? बाड़मेर। ये क्वेश्चन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बाड़मेर सांचौर बेसिन हो जाता है एक तो। दूसरा कौन सा हो जाएगा? दूसरा जैसलमेर बेसिन हो जाएगा। कौन सा हो जाता है? जैसलमेर बेसिन हो जाएगा। तीसरा बीकानेर नागौर बेसिन हो जाता है आपका, नागौर बेसिन हो जाएगा। चौथा कौन सा हो जाएगा दोस्तों? चौथा हो जाएगा आपका, हाँ चौथा विंध्यन बेसिन हो जाएगा, विंध्यन बेसिन हो जाएगा दोस्तों। ये है चार पेट्रोलिफेरस। हाँ जी, अब बताने कितने जिलों में विस्तृत हैं ये, तो आपका राइट आंसर होगा चौदह दोस्तों। कितने जिलों में? चौदह जिलों में राइट आंसर हो रहा है। आगे देखिएगा, हुनर हाट योजना किस मंत्रालय के द्वारा चलाई जा रही है? हुनर हाट योजना बताइएगा कौन से मंत्रालय द्वारा चलाई जा रही है मित्रों हुनर हाट, बताओ जल्दी जल्दी बताओ। हुनर हाट दोस्तों, हाँ जी राइट आंसर होगा दोस्तों अल्पसंख्यक एवं कार्य मंत्रालय दोस्तों, अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय आपका राइट आंसर होगा मित्रों। दो हज़ार सोलह में इसको प्रारंभ किया गया था। आगे देखिएगा, भारत में कुल कच्चे तेल के उत्पादन में राजस्थान का हिस्सा कितना है? राजस्थान का हिस्सा बताना कितना है। थोड़ा सा फास्ट चल रहे हैं दोस्तों, थोड़ा सा फास्ट चल रहे हैं क्योंकि हमारा टाइम को भी हमने ध्यान रखना है। तो भारत में कुल कच्चे तेल के उत्पादन में राजस्थान का हिस्सा कितना है कच्चे तेल में दोस्तों बताइएगा।
और आपको बता देता हूँ, भारत के अंदर है ना राजस्थान दूसरा सबसे बड़ा राज्य है कच्चे तेल के मुकाबले। कितना राज्य है? दूसरा सबसे बड़ा राज्य है कच्चे तेल के उत्पादन में मित्रों, ध्यान रखिएगा, यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है। तो इसका राइट आंसर होगा बीस प्रतिशत। क्या होगा मित्रों? बीस प्रतिशत इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिएगा, राजस्थान में मुख्यमंत्री बीज स्वावलंबन योजना के अंतर्गत किन किस्मों के बीज उत्पादन को शामिल किया गया है? तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों बताइएगा। सोयाबीन, चना, ज्वार, गेहूं, किसको शामिल किया गया मित्रों? हाँ जी, जल्दी जल्दी आंसर दो दोस्तों। गेहूं, जौ, चना, ज्वार, सोयाबीन, मूंग, मोठ, मूंगफली, उड़द की दस वर्ष से कम अवधि तक की पुरानी फसलों को शामिल किया गया। ठीक है, तो आपका राइट आंसर होगा दोस्तों उपरोक्त सभी हो जाएगा। ये गेहूं को, ज्वार को, सोयाबीन को, चना को, सबको शामिल किया गया मित्रों। तो डी नंबर आंसर सभी का सही है। जनजातियों के विकास हेतु राजस्थान के कितने जिलों में माडा समुदाय योजना संचालित की जा रही है दोस्तों? माडा समुदाय योजना, तो बताओ कितने जिलों में ये योजना संचालित की जा रही है माडा? हाँ जी, ये जनजातियों के लिए चलाई जा रही योजना है दोस्तों। बताओ जल्दी से बताओ दोस्तों। ठीक है साहब, इसका राइट आंसर आ गया दोस्तों आठ जिले। आठ जिले बोल लो और उनसठ गांव दोस्तों। कितने गांव हैं? उनसठ गांव। ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा दोस्तों। अब ये माडा समुदाय आपसे पूछा जाए तो है, इसके अंदर क्या कार्य होंगे? एक तो कुओं को गहरा करना दोस्तों। क्या करना? कुओं को गहरा करना, ध्यान रखिएगा दोस्तों। कुओं को क्या करना? गहरा करना। दूसरा क्या हो जाएगा इसके अंदर? बागवानी दोस्तों शामिल है इसके अंदर। ठीक है, तीसरा क्या शामिल हो जाएगा? हैंडपंप लगाना, हैंडपंप लगवाना, ये शामिल है इसके अंदर माडा योजना के अंदर, ध्यान रखिएगा दोस्तों। ठीक है, आगे देखिएगा, राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत द्वारा लेजर वाटर शो का उद्घाटन कहाँ किया गया? लेजर वाटर बताइएगा दोस्तों। हाँ जी, लेजर वाटर, एक तो लेजर वाटर का, दूसरी कौन सी हो जाएगी? दूसरी योजना हो रहा है sound and light show, sound and light show. जब तक आप आंसर बताओ दोस्तों, लाइट शो बताइएगा। इसका जो उद्घाटन है दोस्तों, हाँ जी, ये मचकुंड धौलपुर के अंदर। अब इसका राइट आंसर क्या होने वाला है? हाँ जी, सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा गढ़सीसर लेक जैसलमेर आपका राइट आंसर हो जाएगा मित्रों। एक सौ इक्कीस नंबर क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित को सम्मिलित कीजिएगा। स्थान या पवन का नाम तथा क्षेत्र उनके उनके क्षेत्र दे रखे और प्रभावित होने वाला देखेगा स्थान कौन सा है। चीनू का स्थान या पवन का नाम और ये कहाँ प्रभावित होती है आपको ये बताना है दोस्तों। चीनू का संबंध का किससे होगा? हाँ जी, चीनू का संबंध होगा संयुक्त राज्य अमेरिका से होगा दोस्तों। ठीक, सिरोको का किससे होगा? सिरोको का सहारा मरुस्थल हो जाएगा मित्रों। और ब्रिक फील्डर्स का हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया।
और खमसिन का मिस्र हो ही जाएगा। तो मित्रों दो एक तीन चार, दो एक तीन चार, मतलब सी नंबर आपका क्या हो गया, राइट आंसर हो गया दोस्तों। ध्यान रखिएगा ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है आपके लिए। बाईस नंबर क्वेश्चन है मित्रों, क्षेत्रफल के अवरोही क्रम में विश्व के महत्वपूर्ण निम्नलिखित में सही अनुक्रम कौन सा है? क्षेत्रफल के अवरोही क्रम में विश्व के महासागरों का निम्न में से सही अनुक्रम कौन सा है? अवरोही क्रम मतलब डाउन की तरफ चलना है, हमने क्या करना है, बड़े से छोटे तरफ चलना है। तो बताइएगा कौन सा महासागर इनमें से सबसे बड़ा फिर छोटा। हाँ जी, राइट आंसर हो रहा है मित्रों अटलांटिक महासागर पहले, फिर हिंद, फिर आर्कटिक, फिर दक्षिणी चीन। तो कौन सा ऑप्शन होगा? पहला ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, राइट हो जाएगा। ठीक है, अटलांटिक फिर हिंद महासागर फिर आर्कटिक फिर दक्षिण चीन लास्ट में आ जाएगा। आगे बढ़ रहे हैं मित्रों, मिर्जा राजा मान सिंह के वंशज में से किसने जयपुर की स्थापना की थी? जयपुर की स्थापना किसने करी थी ये पूछा जा रहा है। सिंपल क्वेश्चन है, बताइएगा मित्रों क्या राइट आंसर होना है इस क्वेश्चन का। जयपुर की स्थापना किसने करी थी? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है मित्रों, जल्दी जल्दी क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। जयपुर की स्थापना किसने करी थी? सभी का आंसर आना शुरू हो चुका है मित्रों। हाँ जी, क्या राइट आंसर होता है देखते हैं, जल्दी से बता दो दोस्तों फटाफट, थोड़ा टाइम। हाँ जी, और बताओ दोस्तों थोड़ा सा। जय सिंह सेकंड ने करी थी मित्रों, किसने करी थी? जय सिंह सेकंड ने करी थी। तो राइट आंसर क्या होगा? डी नंबर आपका राइट आंसर होगा। ठीक है साहब, आगे बढ़ रहे हैं। शुष्कता से संबंधित पर्यावरणीय समस्या क्या है बताइएगा। एक सौ चौबीस नंबर क्वेश्चन है मित्रों, शुष्कता से संबंधित पर्यावरणीय समस्या क्या है? अब बताओ क्या राइट आंसर होगा। हाँ जी बताओ। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों मरुस्थलीकरण होगा। क्या होगा? मरुस्थलीकरण होगा मित्रों। आगे देखिएगा, जैव विविधता का ह्रास क्यों होता है दोस्तों? जैव विविधता का ह्रास क्यों होता है? वृक्षों की अंधाधुंध कटाई की वजह से होता है, पशुओं का अनधिकार शिकार या उनका अवैध व्यापार, उपरोक्त सभी। दोस्तों जैव विविधता का ह्रास क्यों हो रहा है? हाँ जी, क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? उपरोक्त सभी हो रहा है क्या? हाँ जी, उपरोक्त सभी दोस्तों इसका राइट आंसर होगा। वृक्ष की अंधाधुंध कटाई से हो रहा है, पशु का अनधिकार शिकार भी हो रहा है, उनका अवैध व्यापार हो रहा है। दोस्तों आपको पता है कि जो ये जीव जंतु वगैरह होते हैं दोस्तों, इनका प्रत्यक्ष संबंध होता है वृक्षों के साथ में। ठीक है, तो एक सौ पच्चीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर होगा डी नंबर। बाब अल मंडप जल संधि निम्नलिखित में से किन दो सागरों को जोड़ती है? एक सौ छब्बीस नंबर क्वेश्चन का आंसर बताइएगा क्या रहने वाला है, किसको जोड़ती है मित्रों ये? आपको बता देता हूँ ये किसको अलग करती है। अलग देख लो, जोड़ती तो ठीक है, अलग किसको कर रही है, किस स्थल भाग को अलग करती है? यमन और जिबूती को अलग करती है दोस्तों।
यमन और जिबूती क्या करती है? ये अलग करती है, ठीक है। यमन और जिबूती को क्या कर रही है? ये अलग कर रही है, और जोड़ किसको रही है? हाँ जी, राइट आंसर हो रहा है मित्रों इसका बी नंबर, लाल सागर अदन की खाड़ी को जोड़ रही है। बी नंबर इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। जो जल संधियाँ होती है ना दोस्तों, दो सागर दो पानी होता है उनको आपस में जोड़ती है और जो स्थल भाग होता है उसको अलग करती है। आगे देखिएगा डोलड्रम बेल्ट क्या है? डोलड्रम बताओ, डोलड्रम बेल्ट क्या है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है मित्रों, डोलड्रम बेल्ट क्या है जल्दी से बता दो, डोलड्रम बेल्ट होता क्या है? हाँ जी, यहाँ मैं आपको बता दूंगा थोड़ा सा करके, जल्दी से बताओ मित्रों। अब देखो यहाँ पे इसको समझने के लिए थोड़ा सा करते हैं दोस्तों। ये जो अपने भूमध्य रेखा है दोस्तों, इसके जो पाँच डिग्री उत्तर पाँच डिग्री दक्षिण के अंदर जो भाग बनता है दोस्तों वो होता है डोलड्रम सेट, भूमध्य रेखा के समीप बोल सकते हैं इसको, ठीक है। तो सी नंबर क्या हो रहा है? आंसर सही हो रहा है। जो डोलड्रम बेल्ट है वो उसको शांत पेटी भी कहते हैं दोस्तों, क्या कहते हैं? शांत पेटी भी अपन कह सकते हैं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों सत्ताईस का? सी नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिएगा मित्रों, उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदाबहार वन पाए जाते हैं, कहाँ पाए जाते हैं ये? और ये वन कहाँ पाए जाएंगे? जहाँ पे दो सौ सेंटीमीटर वर्षा होएगी वहाँ पाए जाएंगे ये वन। तो बताइएगा मित्रों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो रहा है मित्रों, जल्दी से बता दीजिएगा। हाँ जी, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो रहा है मित्रों बी, प्रायद्वीपीय पठार पर दोस्तों, प्रायद्वीपीय पठार आपका राइट आंसर होगा। सुमेलित करना है, नदियां दे रखी है, सहायक नदियां, यहाँ से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है तो इसको इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा। आपको करना है नदी और इनकी सहायक नदी बतानी है दोस्तों। गोदावरी नदी, गोदावरी नदी की मैं सहायक नदी की बात करूं आपके सामने तो दोस्तों बहुत सारी हैं, पेनगंगा, वेनगंगा, ठीक है, ये सारी किसकी हैं? हाँ जी, गोदावरी की, वेनगंगा दोस्तों। वर्धा, वर्धा हो जाएगी, ठीक है, मजीरा हो जाएगी, ये सारी किसकी है? गोदावरी की है। गोदावरी का सामने वाला देखिएगा, इसकी सारी नदी मजीरा हो जाएगी। नर्मदा की नदी कौन सी है दोस्तों? नर्मदा, ये घर के जो सामान वगैरह होते हैं, तवा, शक्कर है ना, इनके नाम पे इनकी सारी सारी नदियाँ, तवा, हिरण, शक्कर, बरना, कुलार है ना, ये सारी किसकी है? इसकी है, नर्मदा की। कृष्णा की नदी सहायक नदी कौन सी है दोस्तों? घाट परबा हो जाएगी, ठीक है, घाट परबा, माल परबा, ये किस किसके दोस्तों? सारी कृष्णा की है। और कावेरी की, कावेरी की अमरावती होगी। तो एक दो चार तीन आपका राइट आंसर होगा दोस्तों, एक दो चार तीन आपका राइट आंसर होगा, बी नंबर आंसर सही हो जाएगा। आगे देखिएगा किस पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी की मान्यता प्राप्त नहीं है? हाँ जी बताइएगा, Bharatiya Janata party, Rashtravadi Congress party, communist party. दोस्तों राष्ट्रीय पार्टी दोस्तों, जिसे राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा प्राप्त नहीं है वो पार्टी बतानी है आपको। तो राइट आंसर क्या हो रहा है? शिरोमणि अकाली दल हो जाएगा दोस्तों। शिरोमणि अकाली दल का स्थापना किसने करी थी दोस्तों आपको पता ही है। हाँ जी, किसने करी थी? सुखबीर सिंह बादल ने।
सुखबीर सिंह बादल की पार्टी आपको पता है पंजाब के अंदर है ना, सिंह बादल। आगे देखिएगा मित्रों, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। उष्पलता दर्रा किस के मध्य है दोस्तों? उष्पलता दर्रा बताना है किसके मध्य है? चिली, अर्जेंटीना, किरथर व सुलेमान, लेह व खरदुंगला या लाहौल व स्पीति। तो उष्पलता दर्रा बताना है किसके मध्य है ये। तो उष्पलता दर्रा बताइएगा जल्दी से, क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होने वाला है? हाँ जी, राइट आंसर होगा दोस्तों चिल्ली व अर्जेंटीना। क्या होगा? चिल्ली व अर्जेंटीना आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक सौ बत्तीस नंबर क्वेश्चन है मित्रों, मानसून निम्न में से किससे प्रभावित नहीं होता है? जो मानसून होता है दोस्तों वो किससे प्रभावित नहीं होता है? तो I T C Z से तो प्रभावित होता है दोस्तों। भूमि या सागरीय भागों का भिन्न भिन्न दरों का गर्म होना दोस्तों यहाँ से प्रभावित होता है। और पश्चिमी जेट स्ट्रीम का विस्थापन दोस्तों यहाँ से भी प्रभावित होता है। नॉर्वेस्टर दोस्तों इससे प्रभावित नहीं होता, ठीक है। नॉर्वेस्टर से क्या है, प्रभावित नहीं होता। ये नॉर्वेस्टर दोस्तों जो न्यूजीलैंड है ना, न्यूजीलैंड न्यूजीलैंड में चलने वाली गर्म व शुष्क हवा है दोस्तों। कैसी हवा है? गर्म एवं शुष्क हवा है, ध्यान रखिएगा नॉर्वेस्टर। वर्तमान में भारतीय अर्थव्यवस्था के सामने कौन सी प्रमुख समस्याएं तथा चुनौतियां हैं? दोस्तों बताइएगा क्या आंसर राइट होगा वर्तमान में। तो आप बताओगे सारी समस्याएं हैं, वित्तीय समावेशन की समस्या है, गरीबी निवारण, समावेश विकास तथा मानव जीवन गुणवत्ता में सुधार की समस्या है, बढ़ते हुए भ्रष्टाचार की समस्या। दोस्तों सारी समस्या ही समस्याएं हैं। तो डी नंबर आंसर क्या होगा? राइट होगा। चौंतीस नंबर देखिएगा, विश्व की सबसे बड़ी अधिक विश्वासघाती नदी कौन सी है? विश्वासघाती नदी बतानी है आपको कौन सी है। तो बताओ विश्वासघाती नदी कौन सी हो जाएगी? थोड़ा सा हिंट देता हूं दोस्तों, उस नदी पर फरक्का बांध बना हुआ है। कौन सा बांध बना हुआ है? फरक्का बांध, ठीक है। इस फरक्का बांध के जल को लेकर थोड़ा विवाद चल रहा है भारत और बांग्लादेश के मध्य। तो राइट आंसर होगा हुगली नदी। कौन सा होगा? हुगली नदी, ठीक है ना। अब हुगली नदी पर एक प्रमुख बंदरगाह है, कौन सा है? कोलकाता है ना दोस्तों, कोलकाता। अब इसे पूर्व का लंदन भी कहते हैं। क्या कहते हैं मित्रों? पूर्व का लंदन भी कहते हैं, आपको पता होना चाहिए, पूर्व का लंदन, ठीक है। और जब ये समुद्र में गिरती है उससे पहले एक नदी मिलती है इसके अंदर आके। जब ये समुद्र में मिलती है इससे पहले एक नदी मिलती है, कौन सी है दोस्तों? दामोदर नदी है, दामोदर नदी। और दामोदर नदी को कहते हैं बंगाल का शोक। क्या कहते हैं दोस्तों? बंगाल का शोक। अब बता दो बिहार दोस्तों, बंगाल का शोक तो हमने जान लिया, बिहार का शोक कौन सी नदी है? यहाँ लिख देता हूँ बिहार।
बिहार का शोक बताओ, साथ साथ में सारी चीज़ बताओ। बिहार का शोक कौन सी है? कोसी नदी है। कौन सी मित्रों? कोसी नदी है। ध्यान रखिएगा, अपने एक क्वेश्चन में कई क्वेश्चन अंडर कर लिए है। विश्व की सबसे बड़ी अधिक विश्वासघाती नदी है आपकी कौन सी? हुगली नदी। ठीक है, अब ये फरक्का बांध, इस इस नदी के ऊपर बना हुआ फरक्का बांध, प्रमुख जो है आपका बंदरगाह वो है कोलकाता, जिसे पूर्व का लंदन भी कहते हैं। दामोदर नदी इसमें मिलती है आपकी, इसकी सहायक नदी बोल सकते हैं अपन इसकी। और बंगाल का शोक कहते हैं दामोदर को, बिहार का शोक कहते हैं कोसी नदी को। आगे बढ़ रहे हैं मित्रों, निम्नलिखित में से कौन प्रधानमंत्री के पद पर रहते हुए राज्यसभा में सदन के नेता नहीं रहे? सदन के नेता नहीं रहे, इसका मतलब कहने का मतलब यह है कि जब पी एम ये बने थे इनमें से, तब वो राज्यसभा के सदस्य नहीं थे दोस्तों, राज्यसभा के सदस्य नहीं थे। ठीक है, ये पूछा जा रहा है आपसे, तो कौन से पी एम इनमें से बताओ, जल्दी जल्दी बताओ दोस्तों। डॉक्टर मनमोहन सिंह ये तो थे दोस्तों, राज्यसभा के सदस्य थे ये जब बने थे, और ये तेरहवें पी एम थे दोस्तों। कितने थे ये? तेरहवें पी एम थे मनमोहन सिंह। कब से कब तक बने थे ये पता होना चाहिए, दो हज़ार चार से लेकर कर दो हज़ार चौदह तक ये पी एम बनते हैं दोस्तों। हाँ जी हाँ जी, जल्दी जल्दी बताओ दोस्तों क्या राइट आंसर होगा। H D Deve Gowda, H D Deve Gowda दोस्तों देखिएगा, एच डी देवगौड़ा जो है ग्यारहवें पी एम थे। कौन से थे? ग्यारहवें पी एम थे। और इंद्र कुमार गुजराल थे, ये बारहवें पी एम थे भारत के। और मित्रों इसका राइट आंसर होगा विश्वनाथ प्रताप सिंह। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आठवें प्रधानमंत्री थे। कौन से थे? आठवें पी एम थे। ये जब पी एम बने थे तब ये राज्यसभा के सदस्य नहीं थे दोस्तों। ये सदस्य तो थे, पहले थे उससे, है ना, उन्नीस सौ चौरासी से लेकर उन्नीस सौ सत्तासी के बीच में सदस्य थे ये, ठीक है, लेकिन ये पी एम बनते उस समय नहीं थे ये। आगे देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सी एक भारतीय शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस की विशेषता नहीं है? आप बताओ, उन्नीस सौ उन्नीस की जो विशेषता नहीं है भारत शासन अधिनियम, आपको यदि एग्जाम में पास होना है तो एक सौ उन्नीस और उन्नीस सौ पैंतीस जो शासन अधिनियम था भारत का, वो दोनों याद करने पड़ेंगे पॉलिटी के अंदर, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन आते हैं आपके। तो केंद्रीय प्रांतीय विधानसभा के विधान निर्माण की शक्ति दोस्तों ये विशेषता थी। प्रत्यक्ष निर्वाचन दोस्तों ये, केंद्र में द्वैत शासन दोस्तों ये विशेषता नहीं थी, ये थी उन्नीस सौ पैंतीस का शासन अधिनियम था ना, उसकी विशेषता थी ये। और भारत में द्विसदनात्मक विधायिका दोस्तों ये थी। तो राइट आंसर हो रहा हमारा सी नंबर। क्या होगा? सी नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ रहे हैं, भारत का राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसे देगा? भारत का राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसे देगा मित्रों? सिंपल सा क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट कर दीजिएगा। हाँ जी, भारत का राष्ट्रपति त्याग पत्र किसे देगा बताओ।
बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। प्रधानमंत्री को, लोकसभा अध्यक्ष को, उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को या उपराष्ट्रपति को? तो इन दोनों को तो देगा नहीं, ये तो कंफर्म हो गया दोस्तों। आपके डाउट चल रहा है इनमें से इनमें से, ठीक है। अब बताओ इनमें से इनमें से डाउट चल रहा है, किसका होगा? राइट आंसर होगा दोस्तों डी नंबर, उपराष्ट्रपति को देगा। ठीक, किसको देगा? उपराष्ट्रपति को देगा। राष्ट्रपति देखिएगा, अपन बात कर लेते हैं आर्टिकल कौन सा दोस्तों, आर्टिकल छप्पन की बात करूं आपके सामने। जो आर्टिकल छप्पन है दोस्तों ये कहता है कि ये पाँच वर्ष के लिए बनता है, जब से ये बनता है तब तक आगे पाँच वर्ष इसके काउंटिंग हो जाते हैं, पाँच वर्ष तक बनता है। अब ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यदि इसको हटाना है तो महाभियोग से हटाएंगे, ठीक है, इस पर महाभियोग लागू हो सकता है कोई भी सदन के अंदर। और आपको बता देता हूँ, और ये अपना पहले त्याग पत्र भी देगा, हटाना है तो या तो अपना त्याग पत्र दे दे दोस्तों, या इसको महाभियोग लगे। अब त्याग पत्र देगा किसको? ये देगा उपराष्ट्रपति को, ठीक है। सब आगे बढ़ रहे हैं। संविधान की प्रस्तावना में उसे अंगीकार किए जाने की क्या तारीख है दोस्तों? संविधान की प्रस्तावना में उसे अंगीकार किए जाने की क्या तारीख थी दोस्तों? आपने प्रस्तावना पढ़ी है ना अच्छे से, तो आप ये क्वेश्चन कर पाएंगे। बताओ राइट आंसर क्या होने वाला है? पंद्रह अगस्त नाइनटीन फोर्टी सेवन, उनतीस नवंबर उन्नीस सौ अड़तालीस, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। बताओ ये नहीं था, ये भी नहीं था, और यहाँ दिक्कत है आपको। तो राइट आंसर होगा छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास दोस्तों, ठीक है। इस दिन क्या होता, संविधान पारित हुआ था। इसे आत्मनिर्मित दोस्तों, ये क्वेश्चन थोड़ा सा ये शब्द पूछे जाते हैं, आत्मा अर्पित, अधिनियमित, अधिनियमित हो जाएगा एक एक और अंगीकृत, इस दिन इसको किया गया था, ध्यान रखिएगा दोस्तों, ठीक है। और आपको पता है संविधान दिवस कब मनाते हैं अपने? संविधान दिवस मनाते हैं छब्बीस नवंबर को। क्या मनाते हैं? संविधान दिवस मनाते हैं, थोड़ा ध्यान रखिएगा। जब संविधान बना था हमारे उस टाइम क्या था दोस्तों, बाईस भाग थे, तीन सौ पचानवे आर्टिकल थे, और बाईस के सॉरी आठ क्या थी, आठ थी अनुसूचियाँ, ठीक है। वर्तमान में क्या है, वर्तमान में बाईस भाग है, तीन सौ पचानवे अनुच्छेद है, लेकिन अनुसूचियाँ हमारी कितनी हो गई है, अनुसूचियाँ हमारी अब क्या हो गई है, बारह हो गई है, ठीक है साहब। तो राइट आंसर सी नंबर होगा। आगे बढ़ रहे हैं। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति को प्रधानमंत्री से शासन के मामलों व विधायन के प्रस्ताव के बारे में सूचना प्राप्त करने का अधिकार है? ठीक है, बताओ। राष्ट्रपति को प्रधानमंत्री से शासन के मामलों में विधायन के प्रस्ताव के बारे में सूचना प्राप्त, कहने मतलब कि राष्ट्रपति प्रधानमंत्री से सूचना मांग सकता है। तो बताइए कौन सा आर्टिकल है, अनुच्छेद इकहत्तर, बहत्तर, चौहत्तर या अठहत्तर। दोस्तों बताओ हाँ जी, राइट आंसर होगा डी नंबर, अनुच्छेद अठहत्तर आपका राइट आंसर होगा। एक सौ चालीस नंबर देखेगा, संविधान के किस अनुच्छेद में गोवंश निषेध राज्य नीति के निदेशक तत्व का एक भाग है? निदेशक तत्व आपको पता ही है कहाँ से कहाँ तक है, छत्तीस लगा से लगाकर इक्यावन तक है ये, ठीक है, राज्य के नीति निर्देश तत्व। अब इनमें से बताओ कौन से में गोवंश निषेध राज्य, गोवंश में संबंधित आर्टिकल है गोवंश से, कौन सा हो जाएगा बताओ, जल्दी से बताओ दोस्तों। हाँ जी, राइट आंसर हो रहा है आपका बी नंबर, आर्टिकल अड़तालीस। अड़तालीस में दोस्तों क्या है? अड़तालीस में गायें, बछड़े और अन्य दुधारू पशुओं में के वध पर रोक लगाने तथा मवेशियों को पालन और उनकी नस्लों में सुधार करने के लिए दोस्तों इससे संबंधित है अनुच्छेद अड़तालीस। आगे देखेगा, किस भारतीय अधिनियम के अंतर्गत भारत में द्वैध शासन की स्थापना की गई थी? द्वैध शासन की स्थापना की गई तो पूछा गया आपसे, तो बताओ। हाँ जी, राइट आंसर होगा मित्रों क्या होगा? भारतीय अधिनियम उन्नीस अठारह सौ इकसठ, अठारह सौ अट्ठावन, अठारह सौ सत्तर या उन्नीस सौ उन्नीस, तो बताओ क्या राइट आंसर होगा, जल्दी से बताओ दोस्तों। हाँ जी, राइट आंसर होगा आपका भारतीय अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस होगा। क्या होगा? उन्नीस सौ उन्नीस अधिनियम, इस जिसे मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार भी कहते हैं दोस्तों। भारतीय संविधान में किस संशोधन में नागरिकों के कर्तव्य को सम्मिलित किया गया दोस्तों? नागरिक जो कर्तव्य है, मूल कर्तव्य है, उनको पूछा जा रहा है आपसे कौन से संविधान संशोधन में शामिल किया गया था। आपको पता है जो मूल कर्तव्य है ना, ये मूल कर्तव्य ये है कहाँ पर? ये भाग चार क का हिस्सा है, ठीक है, और ये आर्टिकल इक्यावन क के अंदर है। कितने हैं बताओ, कितने हैं दोस्तों? ठीक है, ध्यान रखिएगा। और ये बयालीसवां जो संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर को होता है दोस्तों, ठीक है, ये किसकी अनुशंसा पे होता है? सरदार स्वर्ण सिंह समिति दोस्तों, सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पे होता है। कौन सा? फोर्टी टूवां अनुच्छेद, फोर्टी टूवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में होता है, ठीक है। उसकी अनुशंसा पे क्या हुआ था? ये भाग चार क इक्यावन क के अंदर जोड़ा गया दोस्तों, ध्यान रखिएगा मूल कर्तव्यों को। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? सुमेलित नहीं है पूछा गया आपसे। भिलाई, जमशेदपुर, राउरकेला, दुर्गापुर। क्या होगा राइट आंसर? जल्दी से कमेंट कर दीजिएगा। अच्छा क्वेश्चन है मित्रों, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पक्का आता है, तो इसको आप साथ साथ में क्या कर लो, महत्वपूर्ण भी कर लो, इंपॉर्टेंट भी लगा दो। हाँ जी, जमशेदपुर झारखंड में है, राउरकेला उड़ीसा में है, दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में है दोस्तों। क्या नहीं है? भिलाई दोस्तों, भिलाई मध्य प्रदेश में नहीं है, भिलाई आपके छत्तीसगढ़ में है। कहाँ पे है दोस्तों ये? छत्तीसगढ़ में, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और इसे रूस की सहायता से, यहाँ पे थोड़ा ध्यान रखिएगा, है ना, रूस की सहायता से दोस्तों स्थापित किया गया था, रूस की सहायता से। ये यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। ये कब किया था? पांचवी जो पंचवर्षीय योजना थी दोस्तों, पांचवी, पाँच सॉरी सेकंड सेकंड दो दूसरी द्वितीय द्वितीय पंचवर्षीय योजना में दोस्तों इसको स्थापित किया गया था। जमशेदपुर झारखंड वाला दोस्तों है, ये ब्रिटेन की सहायता से है दोस्तों, आप ध्यान रखिएगा किसकी सहायता से बना है, ब्रिटेन की सहायता से। और राउरकेला जो है ना दोस्तों, ये राउरकेला है, ये जर्मनी की सहायता से है। किसकी सहायता से है? ये जर्मनी की सहायता से है, ध्यान रखिएगा मित्रों। और इसके बाद में बात कर लेते हैं दुर्गापुर, ये दुर्गापुर का है, किसकी सहायता से? हाँ जी, ये भी किसकी सहायता से है? ये ब्रिटेन की सहायता से है। ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो रहा है? दुर्गापुर ब्रिटेन की सहायता से है। जमशेदपुर दोस्तों, जमशेदपुर, ये जमशेदपुर ब्रिटेन की सहायता से नहीं है, थोड़ा सा इसको करेक्शन करिएगा मित्रों। जमशेदपुर ये है ना, ये निजी क्षेत्र का है दोस्तों। जमशेदपुर क्या हो जाएगा? ये निजी क्षेत्र का है। आगे बढ़ो, एक सौ चौवालीस देखेगा, निम्नलिखित में से किसने यह मत प्रदान किया था कि किस शताब्दी में विश्व व्यवस्था में तनाव व संघर्ष में वृद्धि होगी, किंतु इस संघर्ष का स्वरूप विचारात्मक, राजनीतिक अथवा आर्थिक न होकर सांस्कृतिक होगा, किसने कहा था? क्या राइट आंसर होगा मित्रों? एक सौ चौवालीस का राइट आंसर होगा दोस्तों सैमुअल हंटिंगटन ने कहा था। किसने कहा था? सैमुअल हंटिंगटन ने। एक सौ पैंतालीस देखेगा, निम्न में से एक भारतीय कृषि की विशेषता नहीं है। भारतीय कृषि की एक विशेषता नहीं है, बताओ कौन सी है? प्रकृति पर अधिक निर्भरता, उत्पादकता का निम्न स्तर, फसलों की विविधता, बड़े खेतों की प्रधानता। बड़े खेतों की प्रधानता दोस्तों यही हो गया राइट आंसर है। बड़े खेतों की प्रधानता हमारे है क्या भारत की कृषि की विशेषता? नहीं है दोस्तों, है ना, छोटे छोटे खेत है हमारे। कथन है और कारण है। कथन क्या? समग्र पूर्ति वक्र में विवर्तन के कारण लागत प्रेरित स्फीति होती है दोस्तों। मजदूरी में वृद्धि के कारण समग्र पूर्ति वक्र में विवर्तन होता है। बहुत सारे इस क्वेश्चन का आंसर नहीं दे पाएंगे, तो इसका आंसर होगा दोस्तों कथन और कारण दोनों सही है और कथन का सही स्पष्टीकरण कारण है। एक नंबर आंसर राइट होगा। आगे बढ़ रहे हैं, भागीरथी अलकनंदा से मिलती है दोस्तों, बताओ भागीरथी अलकनंदा से कहाँ मिलती है? हाँ जी, राइट आंसर हो रहा देवप्रयाग दोस्तों। क्या होगा? देवप्रयाग आपका राइट आंसर हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट था दोस्तों। और भागीरथी को किरात नदी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? किरात नदी। ठीक है, जब ये मिलती है और नदी क्या होती है इसकी, देवप्रयाग से क्या होती है, नाम क्या होता है इसका? गंगा नदी हो जाता है। भारत की सबसे लंबी नदी है ये, कौन सी? गंगा नदी, भारत की सबसे लंबी नदी। ठीक है, लंबाई कितनी है? पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर, ध्यान में रहेगा ना। तो राइट आंसर हो रहा है एक नंबर देवप्रयाग आपका राइट आंसर हो जाएगा। अंतिम क्वेश्चन है मित्रों, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के तहत शासन की संरचना से संबंधित निम्न में से कौन सा वक्तव्य सही है? तो कौन सा वक्तव्य सही है बताइएगा।
बताओ कौन सा है, मैं बता देता हूँ। अपने विवेकाधीन कार्यों को छोड़कर उनके कार्यों के संपादन में सहायता एवं परामर्श हेतु गवर्नर जनरल की मंत्री परिषद की संख्या दस से अधिक नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो सी नंबर आपका क्या हो रहा है, राइट आंसर हो रहा है मित्रों। सभी का धन्यवाद। और यदि आप करंट जी क्लास लगाना चाहते हैं तो सुबह हमारी करंट जी की क्लास आती है दोस्तों, उसको भी आप ज्वाइन करिएगा। और सभी दोस्तों को नमस्कार, thank you so much.